Indian idol में कितने राउंड होते हैं? कौन से राउंड में टीवी पर आते हैं? कौन से राउंड में म्यूज़िक के साथ गाना पड़ता है? दोस्तों, अगर आप इन सभी सवालों का जवाब चाहते हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिएगा। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, काटेगा मत, वरना आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बिना समय गंवाए आपको बताता हूँ कि Indian idol में कितने राउंड होते हैं और क्या-क्या होता है। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हमें Indian idol का ऑडिशन देना होता है। हम ऑडिशन दो तरीके से दे सकते हैं, एक ऑनलाइन और दूसरा ऑफलाइन। ऑनलाइन ऑडिशन हम घर बैठे देते हैं, जबकि ऑफलाइन ऑडिशन हमें वेन्यू पर जाकर देना पड़ता है। अगर हम ऑनलाइन ऑडिशन देते हैं और उसमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो इसके बाद हमें पहला राउंड फेस नहीं करना पड़ता, हम सीधे दूसरे राउंड में पहुंच जाते हैं। जबकि अगर हम ऑफलाइन ऑडिशन देते हैं तो हमें पहला राउंड भी फेस ऑफ करना पड़ता है। पहले राउंड में जो जज होते हैं वह कोई लोकल सिंगर टीचर या फिर कोई reality show के एक्स कंटेस्टेंट हो सकते हैं, या फिर कोई और भी जिसको म्यूज़िक की अच्छी नॉलेज हो वह हो सकते हैं। पहले राउंड में आपको बिना म्यूज़िक के गाना होता है, मतलब कि आपको रॉ सिंगिंग करनी पड़ती है। अगर आप पहले राउंड में सेलेक्ट हो जाते हैं तो इसके बाद आपका दूसरे राउंड में चयन किया जाता है। इसके बाद आप दूसरे राउंड में प्रवेश करते हैं। दूसरे राउंड में जो जज होते हैं वह बहुत सारे होते हैं और इस बार अलग होते हैं, मतलब इस बार तीन चार जजों की जूरी होती है और इसके अंदर आपको बैंड के साथ गाना पड़ता है। इसके अंदर आपको अच्छे से सुना जाता है और आपसे तीन चार तरीके के गाने गवाए जाते हैं और आपको सुना जाता है। दोस्तों, दूसरा राउंड सबसे खतरनाक होता है क्योंकि इसके अंदर आपको बैंड के साथ भी गाना पड़ता है और आपको कई तरीके के कई कई अलग अलग जॉनर में गाने गाने पड़ते हैं और जो judges का आदेश होता है वैसे ही आपको गाना पड़ता है। अब आते हैं तीसरे राउंड पर, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण राउंड होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण राउंड इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसके बाद आप डायरेक्ट टीवी ऑडिशन देते हैं, मतलब कि तीसरा राउंड अगर आप फेस कर लेते हैं तो इसके बाद आपको डायरेक्ट टीवी में ऑडिशन देने को मिलता है। इसके बाद आपको डायरेक्ट Anu malik, Neha Kakkar, सोनू निगम जो भी judges हैं उनके साथ आपको ऑडिशन देने का मौका मिलता है। तीसरे राउंड में बहुत अच्छे से आपको सुना जाता है। तीसरा राउंड जिसे हम टैलेंट राउंड भी कहते हैं, इसमें आपको बारीकी से परखा जाता है, सुना जाता है, देखा जाता है कि आप टीवी पर ऑडिशन देने के योग्य है भी या नहीं। अगर आप तीसरा राउंड फेस कर लेते हैं तो उसके बाद आपको चौथे राउंड में आने का मौका मिलता है, जिसको टीवी राउंड भी बोलते हैं। इस राउंड के अंदर आपको Anu malik, vishal dadlani, Neha Kakkar जैसे जज देखने को मिलते हैं और वहाँ पर आपको सिंगिंग करनी होती है। और दोस्तों, टीवी राउंड में सेलेक्ट होने के बाद आपको पता ही है क्या होता है। इसके बाद आपको मुंबई का टिकट मिलता है और इसके बाद कंटेस्टेंट चुने जाते हैं टॉप 50, टॉप 30, टॉप 20। इसके बाद आगे आप सारी प्रोसेस जानते हैं।
तो दोस्तों मैंने आपको सब बता दिया है कि इसमें कितने राउंड होते हैं, शुरू से लेकर अंत तक सारे राउंड बता दिए हैं। और दोस्तों मैंने आपको यह भी बता दिया है कि पहले ही राउंड में आपको बिना म्यूज़िक के गाना पड़ता है और बाकी सारे राउंड में आपको म्यूज़िक के साथ गाना पड़ता है, मतलब बैंड के साथ गाना पड़ता है। और दोस्तों यह भी बता चुका हूँ कि आपको चौथे राउंड में टीयू राउंड में बुलाया जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको आपके सभी सवालों का जवाब मिल गया होगा। फिर भी अगर कोई सवाल रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।